हम बच्चपन से ही अपने मांथा पिता, दोस्त और आसपास के लोगों से कहानिया सुनते हुए बड़े हुए हैं इनमी से अधिकतर डरावनी कहानिया हम इसे बहुत लोगों ने इनके बारे में किताबों में और फिल्मों में पढ़ा और देखा है मनुश्य जाती स्वभाव से ही जिग्यासू रही है प्रतियक व्यक्ति अपनी इच्छा नुसार सुलब और दुलब जगों को देखना चाता है लेकिन दुनिया में ऐसे कई रहस्मी जगे हैं जहां आम आदमी का जाना बना है आज हमारी चर्चा का विशे बहुती रोमांचक और आश्यरिजरक है जैसा कि हमने पहले भी कहा है अब मनुश्य बहुती इच्छुक और उस्चुक होते हैं जिस स्थान को देखने की रोग लगाई जाती है, मनुश्य उस स्थान को जानने और देखने की उस सुक्ता को रोग नहीं पाता लेकिन विश्व के कई स्थानों को सुरक्षा की दश्टी से रहस्य बना रखा है जो आम इंसान की पहुंच से बहुत दूर होते हैं ऐसे स्थानों की यात्रा करना सुरक्षा के दश्टिकों से काफी सम्वेधन शील माना जाता है तो आईए जानते हैं, सबसे पहले हम आपको ले चलते हैं इस्टर दीप इस्टर दीप पॉलिनीशिया में एक दूरदराज ज्वाला मुखी दीप है ये मानम आकरत्यों की बूर्ती के लिए प्रसिद है ये करीब 40 फुट लंबे और लगपक हजारों की संख्या में है जिनमें इनका पूरा शरीर जमीन के अंदर इस प्रकार गुसा हुआ है कि बस उनका अंसान जैसा दिखने वाला चैरा ही सतय पर दिखाई देता है आस तक इस रहसे को सुलजाया नहीं जा सका कि आखिर ये यहां पहुचआ कैसे क्योंकि ये बहुत भारी है अब रुख करते हैं वैटिकन के गुप्त संग्राले में वैटिकन सिटी इटली की रास्थानी रूम के अंदर इस्तित एक छोटा सा स्वतन्त देश है वैटिकन के संग्राले और पुस्तकाले अमूले है इसलिए इसे अत्यान्थी गुप्त रखा जाता है यहां आठवीश रताब्दी के दस्तावेज एवं अन्य गुप्त वस्तुएं बूतल के गहरे अंदकार में गुदा में सुरक्षित रखी गई ताके इन गुप्त दस्तावेजों तक कोई न पहुंस सके यहां गुप्त दस्तावेजों में प्रमुक माइकल एंजोला के पत्र और स्कोट के मेरी कुईन के पत्र है जिसमें वे अपने निशकाशन की आशा कर रही थी अब लास्ट में हम आपको ले चलते हैं रेस्ट्रेक प्लाया यह कैलिफॉनिया के डर्थ वैली में स्थित है इस सूखे मरुतल पर अलग-अलग वजन के पत्थर बड़े रहस्में डंग से मौझूत है कुछ पत्थर ऐसे लगते हैं जैसे वे घिसटते हुए आगे भढ़ रहे हैं उनके पीछे लंबी लकीर मौझूत है किसी इंसान या जानफर के जरिये इन पत्थरों को घसीटने के सबूत नज़र नहीं आते क्योंकि वहां मौझूत मिट्टी से कोई छेरचार के सबूत है